देखिए आप कितनी अच्छी गुजिया बनी हैं देखिए हम आपको तोड़ कर दिखा रहे हैं ये देखिए कितनी अच्छी गुजिया बनकर तयार हुई है ये गुजिया पेस्टी होने के साथ बहुत हेल्दी भी है क्यूंकि हमने इसे गेहुं के आटे से बनाया है हमने इ स्वागत करती हूं आपका मेरे चानल को क्वितलता पटेल में आज बनाएंगे गेहूं के आटे की गुजिया होली आ रही है गुजिया अरगर में बनाए जाते हैं सारे टिप्स बताऊंगी मैं आपको कैसे आप इन्हें बना कर तयार कर सकते हैं तो प्लीज वीडियो को पू हमें एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है हमें स्टफिंग के लिए जो आटा यूज करना है थोड़ा मोटा ही हो अब इसे बून लेंगे लो फ्लेम पर चलाते हुए भूनना है अच्छी तरह से जबते किस से अच्छी से खुजबून आने लगे इस बात का धिहान रखिए आटा हमें हाई फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर नहीं भूनना है अगर हमें इसे हाई फ्लेम पर भूनते हैं तो इसका कलर तो चेंज हो जाएगा लेकिन आटा अंदर से कच्छा रह जाएगा तो शेहत के लिए भी नुकसान दायक होगा और टेस्ट भी अच्छा नहीं छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है अगर हम इसे छोड़ देंगे तो तली में चिपक जाएगा इसलिए छोड़ना बिल्कुल नहीं है इस तरह से लगातर चलाते हुए भूल लेते हैं देखिए लगबख 5-6 मिनट हो चुके हैं लो फ्लेम पर आटा को भूनते हुए इसमें थोड़ी कसर बाकी है तो अब हम इसमें डाल देते हैं सुद्ध देसी घी घी आप जितना यूज करना चाहे कर सकते हैं कम यूज करना चाहे तो कम यूज करिए अगर आप ज्यादा घी खाना पसंद नहीं करते हैं तो कम घी भी डाल सकते हैं बिना घी के भी बना सकते हैं लेकिन गुजिया सुध देसी घी में बनी हुई अच्छी लगती है मिलाकर इसे अब भून लेंगे लगभग 3-4 मिनट और भूनना है हम इसे बहुत ज्यादा भी नहीं भूनना है ने तो इसका टेस्ट कड़वा हो जाएगा देखिए लगभग 5-6 मिनट हो चुके हैं घी ड तो बस आटा भूनकर तयार हो चुका है घस का फ्लेम ओफ कर देते हैं थोड़ी दिर ऐसी चला लेंगे क्यूंकि कड़ाई भी बहुत गर्म है ऐसे छोड़ देंगे तो नीचे से आटा जब जाएगा देखिए यह हमने कुछ ड्राइकुट्स लिए हैं काजू लिए हैं किमट के साब से ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं आपके च्षायसें सदेकिए सारे डायपूट्स को इस तरह से थाझा प्लेम आपकी हाज गना लेंगेuciónस सदेके भी ini मिला लिया अब झृब्बोने लें रिविप कल ब्तला होनें देन देखे रहें तो इसमें डालेंगे एक चमज घी हो थोड़ा सदा नमक नमक छुटकी सुटकी अगा लेगे अधुट्ट रड़ा कर देंगे कि अब इसमें डालेंगे यह वह कुछ देखेंगे रख़गा कर लेंगे तो हमने इस कटोरी से एक कटोरी गिंग काटा लिया था तो पॉना कटोरी चीनी ले रहे हैं अपने टेस्ट के साप से जासा भी आप मीठा खाना पसंद करते हैं डाल सकते हैं कम्या पर चाहित लाएंगे सारी चीजों कँछी तरह से देखे मिला लियां मिलाने के बाद आप इसे टेस्ट करके देख सकते हैं कुछ बी कम्या ज्यादा लग रहा है तो आप कर सकते हैं तो देखिए स्टफिंग बनकर तयार है तो चलिए बुजिया बनाते हैं चलिए आटा देखते हैं इस तरह से थोड़ा मसल लेंगे इस तरह से तोड़कर इसकी छोटी-छोटी सी लोईया बना लेते हैं और इस तरह से गोल-गोल से इसके पीड़े बना लेंगे ऐ इस तरह से दिखिए इसphonie से किनारों पर ठोड़ा आठा लगा दिया है यहां से स्टफिंग लेंगे इस तरह से डालेंगे इसमें इस तरह से कर लेंगे अब इसके किनारों पर इस तरह से थोड़ा पानी लगा देंगे ताकि अच्छी तरह से चिपक जाए और जब हम गुजिया फ्राई करें तो स्टरफिंग बाहर ना आए और अब ऐसे करके देखिए इस तरह से इसे इस तरह से मोर देना है ऐसे कर देंगे थोड़ा प्रेस कर देंगे ताकि अच्छी तरह से चिपक जाए और ये खुले नहीं और बस इस तरह से इसके किनारों को हटा देंगे इसे फ़रा पेस कर लेंगे इस तरह से कर लेंगे और आप इस तरह से निकाल लेंगे देखे बन गया गुजिया निकाल लेते हैं इसे इतना अच्छा गुजिया बन कर तयार हुआ है रख लेंगे, चली एक और गुजिय बना कर बताते हैं आपको इस तरह से सीट लेंगे, स्टफिन डालेंगे, किनारों पर थोड़ा पानी लगा लेंगे और बस इसे इस तरह से मोर कर फ्रेस कर देंगे, इस तरह से बहुत असान है गुजिया बनाना, साजे से तो आप असानी से गुजिया बना कर तयार कर सकते हैं, बस इसे हटा देंगे, और थोड़ा इस तरह से कर लेंगे, और बस निकाल लेंगे, तो बस इसी तरह से सारे गुजिया बना कर तयार कर लेते हैं, देखें इतने गुजिया बना लिए अब जब भी गुजिया बनाएं इस तरह से किसी भी साफ कपड़े से इस तरह से बनाते जाए और ढग कर रखते जाए क्योंकि अगर आप इसे खुला रखेंगे तो जो उपर का कवर है वो कड़क हो जाएगा और गुजिया फट जाएंगे इसलिए इस तरह से ऐसे यह तियार है कि इतने बना लिए चलिए इने फ्राय करते हैं इदफ जाएंगे ने जाएंगे नेडाई से लेंगे दोट चुखेरेह कि ही ना आजूफ होते हैं पलत लेते हैं इन कीटी की त анwas-सär स्वाइब हो तर生Sí के मरें निलेग तयार को लागन आठे के नहींने मुदु तौन हम तते हैरीया बाकी की दौजिया भी इसी तरह से दाल कर फ्राइकर लेते आ प्राइग होने देते हैं तो लीजे सारी गुजिया से एककर तयार कर ली हमने देखिए आप कितनी अच्छे गुजिया बनकर तयार हुई है गेहूं के आटे की गुजिया गेहूं के सत्तु की गुजिया कहते हैं हमारे यहां पर इसे तो इस हो ली गेहूं के आटे की गुज आपको मिलते रहे तो मिलते हैं नए रस्पी वीडियो में तब तक के लिए बाइ थेंक्स फॉर वोचिंग